दोस्तों कल मार्केट पे एक नहीं दो बड़ी अपडेट आनी है। पिछली बार जब ये अपडेट मार्केट को हिट करी थी तो मार्केट में बहुत बड़ी तेजी देखने को मिली थी, लेकिन उस टाइम डेटा भी अच्छा आया था। और डेटा मेंशन किसने किया था, हाईलाइट किसने किया था? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। तो आप समझ सकते हो ये कितनी बड़ी बात है कि कल जो डेटा आने वाला है 28 मार्च को, तो उस दिन आपको देखिएगा काफ़ी बड़ा मोमेंटम फोकस करना है। यहाँ पे मार्केट में मोमेंटम पूरी तरीके से इम्पैक्ट कर सकता है आफ्टर दिस पर्टिकुलर डेटा, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि ये डेटा महीने में, मंथ में वेट किया जाता है कि ये डेटा कब आए, क्योंकि आपको दो डेटा बहुत अच्छी तरीके से फोकस करने होते हैं, एक इन्फ्लेशन का डेटा और एक जीडीपी का डेटा। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो पूरी तरीके से डोमेस्टिक डेटा मार्केट को हिट करने वाला है। अब डोमेस्टिक डेटा में कौन सा डेटा? डोमेस्टिक डेटा में आपको देखने को मिलेंगे Q three F Y twenty four के, देखिएगा यहाँ पे जीडीपी के नंबर्स, और यहाँ पे चेक करना होगा the street will focus on current account and external डेप्ट। ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी। देखिएगा यहाँ पे which is scheduled to be, देखिएगा मार्च 28। इसके अलावा आप देखेंगे डेफिसिट का डेटा भी आपको देखने को मिलेगा, फिस्कल डेफिसिट का डेटा भी आपको इंपैक्ट करता हुआ देखने को मिलेगा, इंफ्रा आउटपुट का डेटा भी आपको इंपैक्ट करता हुआ देखने को मिलेगा, फिर फॉरेक्स का डेटा तो आपको बाद में इंपैक्ट करेगा ही पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे जो मल्टीपल डेटा कल हिट करेगा मार्केट को, अगर ये सेम एज इट पॉजिटिव आ जाता है तो ये मार्केट के लिए बहुत अच्छी बात होगी। लेकिन अगर एक्सपेक्टेशन, जो मार्केट की एक्सपेक्टेशन है उससे कम आता है तो वो चीज़ इम्पैक्ट करेगी मार्केट को। अब कैसे, अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो जीडीपी के नंबर पिछली बार अनएक्सपेक्टेडली जो एक्सपेक्ट किए गए थे 6.9% या 7% के आसपास, वो अनएक्सपेक्टेडली कितने आ गए थे 8.4% के आसपास। और फिर देखिएगा अचानक से टोटल ओवरऑल एस्टिमेट जो था जीडीपी के नंबर्स का वो बढ़ गया था, जो एनुअल नंबर का जो एक्सपेक्टेशन था वो बढ़ गया था। अब होता क्या है कि इसके बाद ही तुरंत देखिएगा अब एक्सपेक्टेशन हो चुके हैं कि आने वाले टाइम में पूरा ओवरऑल परफॉर्मेंस जो है जीडीपी के नंबर की ज़्यादा देखने को मिल सकती है। अब आपको पता है कि जब एक्सपेक्टेशन बढ़ जाती है, अब एक्सपेक्टेशन है 8.4 के अकॉर्डिंग, अगर ये नंबर से कमाते हैं तो एक्सपेक्टेशन मार्केट की देखिएगा वो होगी, थोड़ी सी फेडअप होगी और मार्केट इसमें देखेगा निगेटिव रिएक्ट करेगा। लेकिन एक्सपेक्टेशन से भी अच्छे नंबर आ जाते हैं या फिर as in line expected number आ जाते हैं तो ये मार्केट के लिए बहुत अच्छी बात होगी और मार्केट को इससे स्ट्रेंथ मिलेगी और मार्केट 22,000 का लेवल भी होल्ड करेगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है निफ्टी के लिए। फिर बात अगर इतने ही तक होती तो रहने देते, लेकिन बात इसके अलावा आपको देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले आज रात को ही नंबर आएंगे क्रूड ऑयल के, देखिएगा, जिससे प्राइस क्रूड ऑयल के प्राइस पे भी इंपैक्ट पड़ेगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है जीडीपी के नंबर अमेरिका के, जो कल ही आने हैं। इसके बाद पीसीई, जो एक तरीके से इन्फ्लेशन का ही डेटा होता है अमेरिका का, जिसे फेड पूरी तरीके से फोकस करता है, कंज्यूमर स्पेंडिंग का डेटा, जो आपको पता है कि मैं कई कई बार हाईलाइट भी करता हूं, तो ये डेटा भी आएगा। अगर ये डेटा भी बढ़कर आता है तो अमेरिकन बाजार तुरंत तड़ा देखिएगा धड़ाम से गिर जाएगा, क्योंकि आपको पता है फेड 29 मार्च को आ रहा है, फेड इस पे ज़रूर कुछ ना कुछ बोलेगा। और जीडीपी के नंबर बहुत ज़्यादा अच्छे आ जाते हैं तो वो भी इकॉनमी में स्ट्रेंथ को शो करेंगे, और जब वो शो करेंगे तो आपको पता है कि वो चीज़ फेड को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी। तो मल्टीपल नंबर ऑफ डेटा कल आपको देखने को मिलेंगे, जिसके कारण अगर आप देखेंगे तो पूरी तरीके से stock market पे उसका इंपैक्ट पड़ेगा, क्योंकि कल है 28 मार्च और आपको पता है यूएस जीडीपी नंबर बहुत ही ज़्यादा लोग देखिएगा वॉच आउट करेंगे। और एस्टिमेट अगर आप देखेंगे इकॉनमी लगातार ग्रो हो रही है 3.2% इन अक्टूबर दिसंबर क्वार्टर और against advance estimate of 3.3% against 4.9% growth in previous quarter. तो अगर यहाँ पे डेटा इससे भी अच्छा आ रहा है और बिल्कुल स्ट्रॉन्ग देखिएगा इकॉनमी की स्ट्रेंथ बनी हुई है, तो इसका मतलब है कि फेड इस पे कोई ना कोई रिएक्शन 29 मार्च को ज़रूर देगा और मार्केट इस पे तुरंत ही रिएक्ट कर देगा जैसे डेटा देखने को मिलेगा। तो फोकस करिएगा कि बॉन्ड मार्केट कैसा बिहेव कर रहा है डेटा आने के बाद और डॉ फ्यूचर्स कैसे बिहेव कर रहे हैं आने के बाद डेटा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.